रूस में आपका स्वागत है, एक ऐसा देश जिसका इतिहास सम्रिधा है, परिद्रश्य अद्भुत है, वास्तुकला अद्वितिया है और निश्चित रूप से यह ग्रह पर सबसे खूबसूरत महिलाओं का घर है. यूरेशिया मिस्थित रूस भूमी क्षेत्रपल के हिसाब से विश्व का सबसे बड़ा देश है, जो पूर्वी यूरोप और उत्तरिय इशिया के विशाल क्षेत्रों में फैला हुआ है. रूस का क्षेत्रपल 17,000 शून्य शून्य वर किलोमीटर से अधिक है, जो पृत्वी के रहने योग्य भूमी क्षेत्र का लगबग आठवा हिस्सा है. यूरोपिय परिक्षेत्र में स्थित कलीनी नगराद से लेकर प्रशांत महासागर के तटपर्स्थित व्लादि वोस्तोंग तक रूस की भोगोलिक विविद्टा प्रभावशाली है. इस देश में यूरेशिया के मैदानों से लेकर काकेश्यस और यूराल परवत, साइबेरिया के बोरियल वन और आक्टिक टुंडरा तक सब कुछ मौझूद है. लगभग 1450000 लोगों की आबादी के साथ, रूस दुनिया का नौवा सबसे अधिक आबादी वाला देश है. विशाल प्रादेशिक विस्तार और शहरी क्षेत्रों में लोगों की अधिकता के कारण जनसंख्या घनत्व अपेक शाकृत कम है. रूस की राजधानी मौस्कोर लगभग 12000-00-00 निवासियों के साथ सबसे आधिक आबादी वाला शहर है, जिसके बाद सेंट पीटर्सबग लगभग 5000-00-00 निवासियों के साथ दूसरी स्थान पर है. रूसी जन संख्या विवेध है, जिसमें 190 से आधिक जातिय समूह और राष्ट्रियताई शामिल है आधिकारिक भाषा रूसी है, लेकिन विभीनक शेत्रों में अन्य भाषाय भी बोली जाती है, जो देश की समरिदर सास्कृतिक विरासत को दर्शाती है सास्कृतिक द्रिश्टी से रूस साहित्य, संगीत, बैले और द्रिश्यकला में अपने महत्वपूर्ण योगदान के लिए प्रसिध है टॉल्स्टोई, दोस्तोवस्की और चेखव जैसे लेखक, चिकोवस्की और राचमानिनौफ जैसे संगीतकार, तथा बोल्शोई बैले के नर्तक रूस की सांस्कृतिक विरासत के कुछ उदाहरन है रूसी संस्कृति की समरिद्धी और गहराई उसके इतिहास और लोगों की जटिलता और विविद्धा को प्रतिबिम्बित करती है रूसी साहित्य विश्व के सरवादिक प्रभावशाली साहित्यों में से एक है उन लेखकों के साथ जिन्होंने नैतिक्ता, अस्तित्वा और मानवी अस्तिती के सार्वभामिक विश्यों का अन्वेशन किया है वॉय और पीस और अन्ना कैरिनीना जैसी क्लासिक स्पुस्तकों के लेखक लियो टॉल्स्टोई को रूसी समाज के विस्त्रित विवरन तथा जीवन और मृत्यू पर दार्शन एक चिंतन के लिए जाना जाता है उनकी रचनाय अक्सर नैतिक्ता और आध्यात्मिक्ता के गहन प्रशनों को संबोधित करती है तथा मानव स्वभाव की जटिलता और उनके पात्रों के आंतरिक संघर्शों को उजागर करती है Crime and Punishment और The Brothers करमाजोव जैसी कृतियों के लिए प्रसिद फ्योदोर दोस्तोवस की अपने पात्रों के मनुविग्यान में गहराई से उतरते हैं नैतिक और अस्तित्वगत दुविधाओं की खोज करते हैं उनके उपन्यास प्राया अपराद बोध, मुक्ती और अच्छाई वबुराई के बीच संघर्श जैसे विशेयों पर आधारित होते हैं तथा मानव आत्मा के बारे में गहरी अंतरद्रिष्टी प्रदान करते हैं रूसी शास्त्रिय संघीत भी सम्रिधा और विविध परंपरा रखता है जिसमें संघीतकार लोक तत्वों को शैलीगत नवीनताओं के साथ मिश्रित करते हैं प्योत्रिलियच शिकोवस की अपनी भावपूर्ण धुनों और भव्यवाद्य संघीत के लिए प्रसिध हैं उनकी संघीत शैली जो गहरी अभिव्यक्ति और काव्यात्मक संदर्य से परिपूर्ण है ने वैश्विक शास्त्रिय संघीत में एक विशेश स्थान प्राप्त कर लिया है महांतम पियानोवादकों में से एक सगे राचमानिनौफ अपनी रोमेंटिक और कलात्मक रचनाओं के लिए प्रसिध हैं जिन में दपियानो कंसिटोस और रैप्सोडी और ने थीम औफ पगैनिनी शामिल है उनकी कृतियां जो सम्रिद सामंजस्य और लैबद जटिलता से चिनित हैं अपनी भावनात्मक गहराई और तक्नीकी प्रतिभा के लिए आज भी प्रशनसित हैं रूस का एक अन्य व्यापक रूप से मान्यता प्राप्त पहलू है इसका बैले एक कला रूप जो देश की संस्कृती के सबसे प्रतिष्टित प्रतिकों में से एक बन गया है रूसी सामराजय के दिनों से ही रूसी बैले अपनी तक्नीकी उत्कृष्टता, सुन्दर्ता और अभिव्यक्ती के कारण विश्व भर में प्रशनसकों का दिल जीता रहा है रूसी संस्कृती पर चर्चा करते समय हम उसके भोजन शास्ट्र को नजर अंदाज नहीं कर सकते रूसी भोजन देश के विशाल इतिहास और विवेद संस्कृतिक प्रभावों को प्रतिबिम्बित करता है स्वाद और परंपरा से भरपूर रूसी भोजन में साधारन सामगरी और पीडियों से चलिया रही तैयारी तक्नीक का मिश्रण होता है रूसी व्यंजनों के सबसे प्रतीकात्मक व्यंजनों में से एक है बलिनी ये पतले और नाजुक क्रेप्स गेहूं आधारित बैटर से बनाए जाते हैं और उनकी बहुमुखी प्रतिभा उन्हें विभिन अफसरों के लिए उप्योक्त बनाती है परंपरागत रूप से बलीनी का सेवन मसलिनित्सा के दौरान किया जाता है जो सर्दियों के अंत और वसंत की शुरुवात का प्रतीकुद्सम है रूसी भोर्जन का एक अन्य प्रतिष्ठित व्यंजन बोर्ष्ट है चुकंदर का सूप पूरे पूर्वी यूरोप में व्यापक रूप से पसंद किया जाता है यद्यपी इसमें कई क्षेत्रिय विविद्ध ताएं हैं रूसी बोर्ष्ट अपने गहरे स्वाद और जीवन तरंग के लिए जाना जाता है बोर्ष्ट को ताजे चुकंदर से तयार किया जाता है जो सूप को उसका विशिश ट्रंग देता है साथ ही इसमें गोभी, गाजर, आलू और प्यास जैसी कई अन्य सबजियां भी डाली जाती है आमतोर पर सूप में मास मिलाया जाता है अक्सर गौमास जिसे उसका स्वाद निकालने के लिए धीमी आंश पर पकाया जाता है अब आये कुछ बात करते हैं मास को शहर के बारे में जो रूस की राजधानी है ये जीवन्त और एतिहासिक महानगर देश का धड़कता हिरिदय है जो सम्रिद्ध अतीत और गतिशी लादुनिकता का मिश्रण है परंपरा और नवीन्ता के अपने अनूठे मिश्रण के साथ मास को अपने निवासियों और आगंतुकों के लिए कदवितिय जीवन अनुभव प्रदान करता है मासको महान एतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व का शहर है बारवी शताब्दी में स्थापेत ये शहर सधियों से रूस का राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक केंद रहा है क्रेमलिन एक मद्ययोगीन किला जो रूसी राष्ट्रपती का आधिकारिक निवास है तथा रेट स्क्वाय जिसमें प्रतिष्ठित सेंट बेसिल के थेद्रल है इस महान महानगर के अंतराष्ट्रिय स्तर पर मान्यता प्राप्त प्रतीक है रूस की राजधानी के रूप में मासको देश का प्राथमिक आर्थिक केंद्र है ये शहर रूस की कई बड़ी कमपनियों के मुख्यालियों के साथ साथ प्रमुख अंतराष्ट्रिय निगमों की शाखाओं का भी घर है वित्तियक शेत्र विशेश रूप से मजबूत है मॉसको स्टॉक एक्सचेंज विश्व के अग्रणी एक्सचेंजों में से एक है लेकिन यूक्रेन के साथ स्थिती के कारण ये कमजोर हो गया है इसके अतिरिक्त ये शहर स्टार्टप और तक्मीकी नवाचार का केंद्र है मॉसको की सार्वजनिक परिवहन प्रणाली व्यापक और कुशल है यहां की मेट्रो प्रणाली अपनी स्थापत्य कला की सुंदर्ता और कवरेज दोनों के लिए प्रसिध है मॉसको के मेट्रो स्टेशन कला के सच्चे नमूने हैं मेट्रो के अलावा शहर में बसो, ट्रॉली बसो और ट्रामो का एक व्यापक नेट्वर्क है जो इसके निवासियों की गतिशिल्ता को सुविधाजनक बनाता है मॉसको एक ऐसा शहर है जो कभी नहीं सोता यहां का शहरी जीवन जीवन्त है जिसमें बार, थीएटर, कला दीरगाएं और रेस्तरां की विस्तरिट श्रिंखला शामिल है जब मॉसको में सूरज डूबता है तो ये शहर मनुरंजन और उर्जा का केंद्र बन जाता है जो विशेश रूप से अपनी जीवन्त नाइट लाइफ के लिए जाना जाता है रूसी राजधानी में प्रसिद नाइट कलबों से लेकर आराम दायगबार और पब तक के विकल पूप लब्ध है मॉस्को अपने नाइट कलबों के लिए प्रसिद है जो एक आविस्मरणिय रात्री विश्राम की तलाश में स्थानिय लोगों और परियट को दुनों को आकर्शित करता है सबसे प्रसिद स्थलों में थी माधारित पार्टिया, विशाल आउडोर डान्स फ्लो और विश्व स्तरिय डीजे और लाइव प्रदर्शनों का सयोजन शामिल है यदि आप भी मेरी तरह कारों के प्रती अप्रतिम जुनून रखते हैं, तो मौस्को की सडकों पर घूमना आपको मंत्र मुग्दा कर देगा अपनी भव्यता और परिशकार के माहौल के साथ, मौस्को एक ऐसा शहर है जहां लगजरी कारे स्थिती और सफलता के प्रतीक के रूप में सामने आती है रूसी राजधानी की सडकों पर टहलना किसी भी आटोमोटिव उत्साही के लिए एक आकर्शक अनुभव है शहर उच्च गुनबत्ता वाले वाहनों की वास्तविक परेड में तब्दील हो रहा है जो मौस्को वासियों के अत्यादुनिक इंजीनियरिंग और परिशक्रित डिजाइन के प्रती जुनून को दर्शाता है मौस्को की व्यास्त सडकों पर विश्व प्रसिद सुपरकारे अपनी वायुगती की अरेखाओं और शक्तिशाली इंजिनों से सबका ध्यान आकर्शित करती है फरारी, लेंबॉगिनी, ओडी और पोश को अपनी अनुखी गरजना के साथ सडकों पर दोड़ते हुए, लोगों की नजरे अपनी ओर खीचते हुए और प्रशन सा जगाते हुए देखना आम बात है ये कारे न केवल गति और प्रदर्शन का प्रतीक है, बलकि पहियों पर कलाकृतियां भी है प्रतीक में बोल्ड डिजाइन का प्रदर्शन किया गया है जो शहर की जीवन तूर्जा के साथ पूरी तरह से मेल खाता है लेकिन इसमें कोई गलती ना करें, मौस्को की सडकों पर आपको सिर्फ कारे ही नहीं दिखेंगी कल्पना कीजिए कि आप इन सडकों पर सुपरकारों के बीच चल रहे हैं और अचानक एक खूबसूरत रूसी महिला आपकी नजर में आ जाती है रूसी राजधानी में राते जीवन्त और हलचल भरी होती है और रूसी महिलाओं का आकर्शन निर्विवाद है हजारों आकर्शक महिलाओं मौस्को के जादूई माहौल में अपना योगदान देती हैं जिनमें से प्रत्येक में शारीरिक सुंदर्ता और आकर्शक व्यक्तित्व का अनूठा सयोजन होता है रूसी महिलाओं अपनी अद्बुत सुंदर्ता के लिए दुनिया भर में जानी जाती हैं इसे अक्सर क्लासिक और सुरुचिपूर्ण बताया जाता है उनकी शारीरिक विशेष्टाएं जैसे आकर्शक और सम्मित चहरे की विशेष्टाएं उची गाल की हड्डियां और लंबे सुग्यवस्तित बाल आसानी से सामने आते हैं प्लैटिनम ब्लॉंड से लेकर ब्रूनेट्स और रेड हैट्स तक बालों के रंगों की विविद्धा उनकी विविद्धा को और भी अधिक बढ़ा देती है उनकी आँखें गहरी नीली, पन्नाहरी या तीवर भूरी हो सकती हैं जो रहस्य और जीवन्तता का मिश्रंड बिखेरती हैं इसके अतिरिक्त, पतली, कमर और सुडॉल कूलों के साथ इन महिलाओं की सुन्दर और स्त्रियोचे ताक्रितियां, कैजूल और आपचारिक परिधान दोनों में उनकी सुन्दरता को बढ़ाती है अपने प्रभावशाली रूप के अलावा, रूसी महिलाओं को उनके आकर्शक और बहुमुखी व्यक्तित्व के लिए भी सराहा जाता है वे देखभाल करने वाले और स्वागत करने वाले होते हैं, घनिश्ट रिष्टों को महत्व देते हैं, तथा जिन लोगों से वे प्रेम करते हैं, उनके प्रती सच्ची देखभाल प्रदर्शित करते हैं रूसी महिलाओं के जीवन में परिवार का केंद्रिय स्थान है, जो अपने प्रियाजनों की देखभाल के लिए समर्पित है और अक्सर परिवार में मुख्य स्तंभ की भूमी का निभाती है. वेसनेही होने के साथ साथ स्वतंत्र, मजबूत, लचीले तथा साहस और शालीनता के साथ चुनोतियों का सामना करने के लिए द्रिर्ड संकल्पित भी होते हैं. उनमें से कई लोगों में कला, साहिते और संस्कृती के प्रती गहरी सराहना होती है, वे अच्छी तरह से शिक्षित होते हैं और विभिन विशियों में रूची रखते हैं, जो उन्हें उतक्रिष्ट, वार्ताकार और बौधिक साथ ही बनाता है. मौस्को में शूरवीरों का प्रदर्शन अपने आप में एक तमाशा है, जो उर्जा और गती से भरा होता है, और रूसी महिलाएं इस जीवन्त माहौल में महत्पपूर्ण योगदान देती हैं. सुरुचिपूल और परिश्कृत परिधानों में सजे धजे वे हर रात को एक ग्लेमरस कारिक्रम में बदल देते हैं, जिसमें स्टाइल और क्लास का अद्बुद सम्मिश्रन होता है. जिस आत्मविश्वास के साथ वे चलते हैं वो सम्मोहक है, वे सीधे खड़े होकर चलते हैं और उनका आत्मविश्वास इतना अधिक है कि वे जहां भी जाते हैं, लोग उनकी और देखते हैं और उनकी प्रशन सा करते हैं. इसके अलावा विनृत्य करना, हसना और दोस्तों और परिवार के साथ समय बिताना पसंद करते हैं, जिससे खुशी और जीवन्तता का माहौल बनता है जो मौस्को नाइट्स को अविस्मरनिय बनाता है मैं जानता हूँ कि देश की वर्तमान स्थिती को देखते हुए, आप शायद ही रूस में रहना चाहेंगे लेकिन जो लोग देश की यात्रा करना चाहते हैं, उनके लिए संभावे थ्यात्रा के खर्च के बारे में जानकारी रखना अच्छा है अपने सम्रिदा इतिहास और जीवन संस्कृती के कारण रूस एक आकर्शक गंतव्या हो सकता है, लेकिन इसके लिए वित्तिया रूप से तैयार रहना भी महत्वपूर्ण है आये कुछ मुखे लागतों के बारे में जाने जिनका सामना आपको इस देश की यात्रा के दौरान करना पड़ सकता है किराये की लागत शहर और शहर के बीतर स्थान के आधार पर काफी भीन हो सकती है मॉस्को और सेंट पीटर्सबग सबसे बड़े और सरवादिक लोगप्रिय शहर है जहां किराया सबसे अधिक है मॉस्को में शहर के केंद में एक बेडरूम का अपार्टमेंट किराये पर लेने की लागत लगभग 800-1300 डॉलर के बीच हो सकती है केंद्र से दूर स्थित क्षेत्रों में ये राशी 530-800 डॉलर के बीच हो सकती है रूस में रेस्तरा में भोजन की लागत भी रेस्तरा के प्रकार और शहर के आधार पर व्यापक रूप से भिन होती है किसी मध्यम श्रेनी के रेस्तरा में दुपहर या रात्री भोजन का खर्च प्रति व्यक्ती 13-30 डॉलर के बीच हो सकता है जिसमें पे भी शामिल है यदि आप किसी लगजरी रेस्तरा में भोजन करना चुनते हैं विशेश रूप से मॉस्को या सेंट पीटर्सबग में तो पूर्ण भोजन की कीमत आसानी से प्रति व्यक्ती 65 डॉलर से अधिक हो सकती है रूस में सार्वजनिक परिवहन आमतोर पर कुशल और सस्ता है विशेश रूप से प्रमुक शहरों में मेट्रो परिवहन का सबसे लोगप्रिय साधन है और एक टिकट की कीमत लगभग एक डॉलर है मासिक पास के विकल्ब भी उपलब्ध हैं जिनकी कीमत मॉस्को में लगभग 26 डॉलर हो सकती है टैक्सी सेवाई और एप्स भी प्रमुक शहरों में व्यापक रूप से संचालित होती है यातायात और दूरी के आधार पर छोटी दूरी की टैक्सी यात्रा का खर्च 3-7 डॉलर के बीच हो सकता है मुझे आशा है कि आपको रूस की या यात्रा आची लगी होगी अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इससे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अपनी स्क्रीन पर अभी दिखाई दे रहे किसी एक वीडियो पर क्लिक करें मुझे यकीन है कि आप सामगरी का आनंग लेंगे अगले वीडियो में मिलते हैं